Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, 48 हल प्रश्न पत्र घटना चक्र सीरीज में हम लोग यहाँ पर हिंदी के टॉपिक को कवर कर रहे हैं। तो टोटल हिंदी में नौ टॉपिक दिए गए हैं और आज की इस वीडियो में जो अंतिम टॉपिक है, लेखक एवं रचनाएं गद्य पद्य का, यहाँ पर हम लोग कवर करेंगे। बाकी थ्योरी का जो पार्ट है, अध्ययन सामग्री का आपको प्रोवाइड किया जा चुका है टेलीग्राम चैनल पर। यदि आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप अपडेट हो जाएंगे। तो आइए आज की इस वीडियो में यहाँ पर इस चैप्टर को हम लोग कवर करते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा दोस्तों। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। पहला प्रश्न आपके सामने है कि हिंदी की आदि जननी क्या है। यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी, संस्कृत। हिंदी की आदि जननी संस्कृत है। संस्कृत पाली प्राकृत भाषा से होती हुई अपभ्रंश तक पहुँचती है, फिर अपभ्रंश अवहट्ट से गुजरती हुई प्राचीन प्रारंभिक हिंदी का रूप लेती है। अगला है कि हिंदी साहित्य को कितने कालखंडों में विभक्त किया गया है। सही जवाब बनेगा चार कालखंडों में, ऑप्शन बी। हिंदी साहित्य के इतिहास को चार कालखंडों में विभक्त किया गया है: आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। हिंदी साहित्य का आधुनिक काल सामान्यतः कब से कब माना जाता है? ऑप्शन ए 1850 ईस्वी से। हिंदी साहित्य का आधुनिक काल सामान्यतः 1850 ईस्वी से माना जाता। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ हुआ है? देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग जयभट्ट के शिलालेख में, ऑप्शन डी। जयभट्ट का जो शिलालेख है, गुजरात के शासक रहे जयभट्ट, लगभग सातवीं आठवीं शताब्दी के समय, तो इनके शिलालेख में देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ है। अगला है कि हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी, देवनागरी लिपि। हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। पंजाबी भाषा गुरमुखी में लिखी जाती है। अगला है, पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया? पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया? सही जवाब बनेगा आपका ऑप्शन बी, श्रद्धाराम फिल्लौरी। पंजाब में हिंदी का प्रचार श्रद्धाराम फिल्लौरी ने किया। इन्होंने लोकप्रिय आरती ओम जय जगदीश हरे की रचना की है। कौन? श्रद्धाराम फिल्लौरी ने। ओम जय जगदीश हरे। कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है निम्नलिखित में से? सही जवाब बनेगा पंजाबी। पंजाबी प्राकृत प्राचीन भाषा नहीं है, जबकि संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश प्राचीन भाषाएं हैं। निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है, ऑप्शन डी संयुक्त काल।
सर जॉर्ज ग्रियर्सन ने सर्वप्रथम हिंदी साहित्य का काल विभाजन करने का प्रयास किया। उन्होंने इसे दस वर्गों में बांटा। हिंदी साहित्य के काल विभाजन में विद्वानों में मतभेद है। सर्वमान्य रूप से इसे इस रूप में विभाजित किया जा सकता है। आदिकाल that is वीर गाथा काल, पूर्व मध्यकाल जो कि भक्ति काल, उत्तर मध्यकाल जो कि रीति काल का, और आधुनिक काल यानी गद्य काल। संयुक्त काल नाम से कोई भी विभाजन नहीं किया गया है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वीराज रासो हिंदी साहित्य के किस काल में लिखा गया है? ऑप्शन ए आदिकाल में। पृथ्वीराज रासो हिंदी साहित्य के आदिकाल में लिखा गया है और इसके रचनाकार हैं चंद्र बरदाई। तो याद रखिएगा रचनाकार पृथ्वीराज रासो कौन? चंद्र बरदाई। अगला प्रश्न है कि कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास आदि कौन से काल के संत कवि हैं? ऑप्शन बी यहाँ सही जवाब भक्ति का। कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास आदि भक्ति काल के संत कवि हैं। कबीरदास निर्गुण मार्गी काव्यधारा के कवि हैं, जबकि तुलसीदास एवं सूरदास सगुण मार्गी काव्यधारा के कवि हैं। अगला प्रश्न है कि मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा जो काल है वह कौन सा है? सही जवाब यहाँ पर बनेगा पाँच सौ ईसा ईस्वी से, यानी पाँच सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईस्वी तक। अगला है कि मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा का काल पाँच सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईस्वी तक माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस धातु से भाषा बनी है? भाषा किस धातु से बनी है? सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी भाष। भाषा शब्द की उत्पत्ति भाष धातु से, धातु में अप्रत्यय लगाने से हुआ है। अगला है, लिपि की आवश्यकता होती है। लिपि की जो आवश्यकता होती है वह भाषा लिखने में, जो कि हिंदी आप देवनागरी लिपि होती है। आगे बढ़, तो भाषा लिखने के लिए लिपि की आवश्यकता होती है और लिपि का शाब्दिक अर्थ होता है लिखित या चित्रित करना। ध्वनियों को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है वही लिपि कहलाती है। भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान, सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी व्याकरण से। आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी होगा भारतेंदु को। भारतेंदु हरिश्चंद्र को आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता कहा जाता है। उन्होंने नाटक, निबंध आदि विधाओं के माध्यम से हिंदी गद्य लेखन को बढ़ावा दिया। अगला प्रश्न है, सूरदास के गुरु कौन थे? सूरदास के गुरु रहे हैं वल्लभाचार्य, ऑप्शन सी।
सूरदास की गुरु वल्लभाचार्य थी। वल्लभाचार्य ने पुष्टि मार्ग की स्थापना की थी। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं पूर्व मीमांसा भाष्य, गायत्री भाष्य, पत्रावलंबन, पुरुषोत्तम सहस्त्रनाम आदि। नेक्स्ट है कि सूरसागर की रचयिता कौन है? सूरसागर की रचयिता, सूरसागर की रचयिता है सूरदास, ऑप्शन डी। अगला है तो इसका आंसर होगा कि भक्तिकाल की सगुण मार्गी कृष्ण काव्यधारा के कवि सूरदास जी की रचनाएं जो हैं सूरसागर हैं, सूरसारावली, साहित्य लहरी है। तो एग्जाम में यदि पूछा जाता है सूरसागर, सूरसारावली या साहित्य लहरी किसकी है, तो याद रखिएगा सूरदास जी की ये रचनाएं हैं। इनमें से कौन भक्तकालीन कवि नहीं है? भक्तिकालीन कवि, और यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ऑप्शन ए बिहारी। बिहारी रीतिकाल के कवि हैं, जबकि शेष भक्तिकाल के कवि हैं। बिहारी की एकमात्र रचना है बिहारी सतसई, जो कि सात सौ दोहों का संकलन है। इनके दोहों में श्रृंगार रस की प्रधानता है, जो कि गागर में सागर भरते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में रीतिकाली का कवि कौन है? और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी बिहारी। कविवर बिहारी रीतिकाल के कवि हैं। इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं बिहारी सतसई, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और सुमित्रानंदन पंत छायावाद काल के कवि हैं। अगला प्रश्न जो कि आंसर डिस्प्यूट रहा है, रत्नावली दोहा संग्रह किसके द्वारा रचा गया है? तो ये रत्नावली दोहा संग्रह जो है मुरलीधर चतुर्वेदी की रचनाएं हैं। दोहा रत्नावली, रत्नावली लघु दोहा संग्रह, दोहा रत्नावली तुलसीदास की पत्नी रत्नावली द्वारा रचित भी मिलती है। चूँकि प्रश्न में रत्नावली दोहा संग्रह पूछा गया है, अतः स्पष्ट उत्तर देना संभव नहीं है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तुलसीदास द्वारा रचित कौन सी नहीं है? और यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी भक्तमाल, क्योंकि भक्तमाल के जो रचनाकार हैं बेसिकली वो नाभादास हैं। रामचरितमानस, गीतावली, श्री कृष्ण गीतावली तुलसीदास की रचनाएं हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास में प्रसिद्ध कबीरदास, सूरदास, महावीर द्विवेदी, प्रेमचंद, हरिवंश राय बच्चन आदि किस प्रदेश से हैं? और यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश से। अगला है कि कबीर की भक्ति का स्वरूप क्या है? कबीर की भक्ति का स्वरूप, और यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी निर्गुण। कबीर की भक्ति का स्वरूप निर्गुण है। वह निर्गुण एवं निराकार ब्रह्म की उपासना करते थे। बीजक उनकी रचना है कबीर की, और कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी या सधुक्कड़ी कहा जाता है। कबीरदास की भाषा कौन सी थी? कबीरदास की भाषा कौन सी थी? ऑप्शन डी सधुक्कड़ी।
हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? हिंदी का प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड था, ऑप्शन बी। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड है। पंडित जुगल किशोर शुक्ल ने इसका प्रकाशन कलकत्ता से 30 मई 1826 को साप्ताहिक पत्र के स्वरूप में प्रारंभ किया। तो ये क्वेश्चन आपको जनरली मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित भी पूछ लिया जाता है। निम्नलिखित में से किसको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? किसको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है निम्न में से? और यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ऑप्शन ई नामवर सिंह। वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में नामवर सिंह को उनकी साहित्यिक आलोचना कृति कविता के नए प्रतिमान के लिए हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। नेक्स्ट है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस भाषा से संबंधित है? ज्ञानपीठ पुरस्कार सही जवाब बन जाएगा संविधान की आठवीं अनुसूची की सभी भाषाओं से। ज्ञानपीठ पुरस्कार का संबंध संविधान की आठवीं अनुसूची की सभी 22 भाषाओं से है। यह भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान है और प्रतिवर्ष संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित भारतीय भाषाओं के किसी विख्यात साहित्यकार को प्रदान किया जाता है। छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार असमिया कवि नीलमणि फूकन को तथा सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार कोंकणी लेखक दामोदर मौजो को प्रदान किया गया है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार करंट अफेयर्स के पर्पज से भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए, याद रखिएगा छप्पनवा सत्तावनवा। तो ज़्यादा नहीं तो कम से कम सत्तावनवा ज़रूर याद रखो। कोंकणी लेखक हैं दामोदर मौजो को दिया गया है। अगला प्रश्न है, मधुशाला के लेखक कौन है? तो सही जवाब बनेगा हरिवंश राय बच्चन, ऑप्शन सी। मधुशाला के लेखक हरिवंश राय बच्चन हैं। इनकी अन्य रचनाएं हैं मधुबाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण, दस द्वार से सोपान तक, नीड़ का निर्माण फिर क्या भूलूं क्या याद करूं आदि। जूही की कली कविता के कवि कौन हैं? जूही की कली, ऑप्शन ए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। जूही की कली कविता के कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। इनकी अन्य कविताएं हैं राम की शक्ति पूजा, सरोज स्मृति, कुकुरमुत्ता आदि। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है? प्रेमचंद द्वारा लिखित इसमें से नहीं है वो है ध्रुव स्वामिनी, ऑप्शन डी, क्योंकि प्रेमचंद की नहीं, यह जयशंकर प्रसाद की है। ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित एक नाटक है। मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित पुस्तकें हैं कायाकल्प, रंगभूमि, कर्मभूमि, निर्मला, गबन, गोदान आदि। निम्नलिखित में से कौन अष्टछाप का कवि है? अष्टछाप का कवि सूरदास, ऑप्शन बी।
गोस्वामी विठल नाथ ने संवत 1602 के लगभग अपने पिता वल्लभाचार्य की चार शिष्यों और अपने चार शिष्यों को लेकर अष्टछाप के प्रसिद्ध कवियों की मंडली की स्थापना की। अष्टछाप कवियों में शामिल थे कुंभनदास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास, गोविंद स्वामी, नंददास, शीत स्वामी, योम चतुर्भुज दास। तो ज़्यादा ही आपको क्या दिख रहे हैं, दास ही दास। अगला है छंद शास्त्र। छंद शास्त्र आदि के प्रणेता कौन थे? छंद शास्त्र के आदि प्रणेता, छंद शास्त्र के आदि प्रणेता ऑप्शन सी पिंगल ऋषि। छंद शास्त्र के आदि प्रणेता पिंगल नाम के ऋषि थे, अतः छंद को पिंगल के नाम से भी जाना जाता है। मात्रा या वर्ण को सूत्र में पिरोकर की गई वाक्य रचना को छंद कहते हैं। जैसे व्याकरण द्वारा गद्य का अनुशासन होता है, वैसे ही छंद द्वारा पद्य का। रचनाकार और रचना का कौन सा युग्म सही नहीं है? तुलसी दास की है ये रामचरितमानस, बिल्कुल सही है। कुतबन की जो रचना है मृगावत बताया जा रहा है, जो कि गलत है, क्योंकि कुतबन की जो रचना है वह मृगावती के द्वारा, मृगावन मृगावती के द्वारा किया गया, तो बी यहाँ पर गलत है। और जायसी का यहाँ पद्मावत बताया जा रहा, जो कि बिल्कुल सही है। मंझन चित्रावली का बताया जा रहा, तो मंझन की जो रचना के है ये है मधुमालती, ना कि चित्रावली, तो ऑप्शन यहाँ डी भी गलत है। आइए विकल्प बी में कुतबन की रचना का जो नाम है वह मृगावत दिया गया है, जो कि गलत है। कुतबन की रचना मृगावती ने की है। मंझन की रचना मधुमालती और सुमान की जो रचना है वह चित्रावली की है। यूपी ट्रिपल एस ने संशोधित उत्तर डी माना, तो यहाँ पर आप तथ्य को समझिए, उत्तर से कोई मतलब नहीं। आगे बढ़ते हैं। अगला है कछुआ धर्म और मारे सिमोही कुठाव किसकी रचना है? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की, ठीक है। अच्छा ऑप्शन यहाँ बी होगा, ठीक है, सी चंद्रधर शर्मा गुलेरी, नाम याद रखो। आगे बढ़ते हैं। चंद्रधर शर्मा की रचनाएं हैं कछुआ धर्म और मारी सिमोही कुठाव, इनकी अन्य रचनाएं हैं। उसने कहा था बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन आदि। नेक्स्ट है कि चंद्रकांता की उपन्यासकार बताइए। चंद्रकांता के उपन्यासकार, ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब होगा, देवकी नंदन खत्री। चंद्रकांता के उपन्यासकार देवकी नंदन खत्री हैं। इन्होंने चंद्रकांता संतति की रचना की जो 24 भागों में है। सूरज का सातवां घोड़ा, सूरज का सातवां घोड़ा रचना की विधा कौन है? क्या है? कहानी, आत्मकथा, उपन्यासकार या निबंध संग्रह? सही जवाब बनेगा सूरज का सातवां घोड़ा उपन्यास, ऑप्शन सी।
तो सूरज का सातवां घोड़ा धर्मवीर भारती का उपन्यास है, जो वर्ष उन्नीस सौ बावन में लिखा गया। धर्मवीर भारती के अन्य उपन्यास गुनाहों के देवता, ग्यारह सपनों का देश है। अगला है कि उसने कहा था, कहानी के लेखक कौन है? उसने कहा था कहानी के लेखक। और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन बी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी। उसने कहा था कहानी के लेखक चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं। इनकी अन्य रचनाएं हैं घंटाघर, धर्मपरायण रीछ, पाठशाला, बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन आदि। रीतिकाल का अन्य नाम क्या है? रीतिकाल का अन्य नाम, तो रीतिकाल का जो अन्य नाम है वो है श्रृंगार काल, ऑप्शन सी। आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने रीतिकाल को श्रृंगार काल कहा है, किंतु अधिकांश विद्वान आज भी इस काल को रीतिकाल कहना ही अधिक उपयुक्त समझते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसका नामकरण रीतिकाल ही किया है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन जीवनी है? जीवनी सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी, आवारा मसीहा। आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर की कृति है। यह बांग्ला उपन्यासकार शरत चंद्र चटर्जी की जीवनी है। अतीत के चलचित्र महादेवी वर्मा का रेखाचित्र, चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध है तथा नीड़ का निर्माण फिर हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। अगला प्रश्न है कि एक दिन बैठे बैठे यह बात अपने ध्यान में चढ़ी कि कोई कहानी ऐसी कहिए जिसमें हिंदवी छुट और किसी बोली का पुट ना मिले। पंक्ति किस लेखक की है? यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी, मुंशी इंसा अल्लाह खां। उपयुक्त जो पंक्ति है यह मुंशी इंसा खल्ला अल्लाह खां की जो कृति है रानी केतकी का कहानी से लिया गया है। अगला है निम्नलिखित पत्रिकाओं में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कौन सी पत्रिका प्रकाशित की थी? ऑप्शन यहाँ पर ये सही जवाब होगा कवि वचन सुधा। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में कविवचन सुधा पत्रिका निराली, अठारह सौ तिहत्तर में हरिश्चंद्र मैगजीन और फिर बालाबोधिनी नामक पत्रिकाएं निकाली। वैष्णव भक्ति के प्रचार के लिए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने तदीय समाज की स्थापना की थी। अगला है आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती हैं? आंचलिक रचनाएं, ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है, क्षेत्र विशेष से। आंचलिक रचनाएं क्षेत्र विशेष से संबंधित होती हैं। इन रचनाओं में क्षेत्र विशेष की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक एवं धार्मिक जीवन के साथ साथ बोली, संस्कृत आदि का वर्णन किया जाता है। फणीश्वरनाथ रेणु, नागार्जुन आदि प्रमुख आंचलिक रचनाकार हैं। मैला आंचल प्रसिद्ध आंचलिक उपन्यास है।
हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ, यहाँ पर सही जवाब बनेगा आपका ऑप्शन सी, पृथ्वीराज रासो। हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ पृथ्वीराज रासो है, जो चंद वरदाई द्वारा लिखित है। हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा है? हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास परीक्षा गुरु, ऑप्शन ए। लाला श्रीनिवास दास कृत उपन्यास परीक्षा गुरु को हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास माना जाता है। इसका प्रथम प्रकाशन अठारह सौ बयासी ईस्वी में हुआ था। आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी, गबन मुंशी प्रेमचंद का और तितली जयशंकर प्रसाद का उपन्यास। नागरी प्रचारणी की सभा की स्थापना किस युग में हुई है? नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किस युग में हुई है? ऑप्शन ई, भारतेंदु युग में। अठारह सौ तिरानबे ईस्वी में नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना हुई। चूँकि भारतेंदु युग लगभग अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ ईस्वी तक माना जाता है, अतः नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना भारतेंदु युग में हुई। द्विवेदी युग लगभग वर्ष 1900 से 1920 ईस्वी तक माना जाता है। हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन हैं? हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक, यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य की भूमिका नामक पुस्तक के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। नेक्स्ट है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी का जीवन काल बताना है। सही जवाब बनेगा अठारह से उन्नीस सौ अड़तीस, ऑप्शन ए। महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म अठारह ईस्वी में रायबरेली के दौलतपुर ग्राम में तथा मृत्यु वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में रायबरेली में हुई। हिंदी गद्य में एक रूपता लाने में महावीर प्रसाद द्विवेदी का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इन्होंने लेखकों का ध्यान हिंदी का प्रचार प्रसार तथा परिमार्जन करते हुए इसके अभावों को दूर करने की ओर आकृष्ट किया। सुधार पर बल दिए जाने के कारण द्विवेदी काल को जागरण सुधार काल भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है मर्यादा और टुडे। मर्यादा और टुडे के संपादक कौन है? Option D, doctor Sampurnanand. Maryada Patrika का संपादक जो संपादन रहा नवंबर 1910 ईस्वी में इलाहाबाद, जो कि वर्तमान प्रयागराज नाम है, यहाँ से हुआ और जिसके प्रथम संपादक पंडित मदन मोहन मालवीय के पुत्र कृष्णकांत मालवीय थे। पत्रिका को नया स्वरूप बाबू संपूर्णानंद ने प्रदान किया। इस पत्रिका में राजनीतिक लेख छपते थे। इन्होंने मर्यादा एवं टुडे नामक अंग्रेजी दैनिक पत्रिकाओं का संपादन किया। वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में ज्ञानमंडल प्रकाशन ने मासिक पत्रिका मर्यादा का अधिग्रहण किया और डॉक्टर संपूर्णानंद की संपादकत्व में इसका प्रकाशन शुरू हुआ। अंग्रेजी दैनिक टुडे का संपादन भी जो है डॉक्टर संपूर्णानंद ने ही किया था।
अगला प्रश्न है, पद्मिनी, चित्रणी, शंखिनी, हस्तिनी किसको संबोधित करते हुए है? ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब होगा, नायिकाएँ। नेक्स्ट है, कवि केशवदास ने नायिकाओं के चार प्रकार का वर्णन किया है, पद्मिनी, चित्रणी, शंखिनी, हस्तिनी। अगला प्रश्न है कि ठेठ हिंदी का ठाठ, ठेठ हिंदी का ठाठ किसकी रचना है? ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। नेक्स्ट है, महादेवी वर्मा को किस पुस्तक पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार। और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन डी, यामा। महादेवी वर्मा को यामा काव्य संकलन के लिए भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। उनकी अन्य रचनाएँ हैं नीरजा, रश्मि, निहार, स्मृति की रेखाएँ आदि। साकेत महाकाव्य की रचयिता कौन है? साकेत महाकाव्य के रचयिता। सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी, मैथिली शरण गुप्त। साकेत महाकाव्य की रचयिता मैथिली शरण गुप्त हैं। इनकी अन्य रचनाएँ हैं यशोधरा, जयद्रथ वध, रंग में भंग, भारत भारती, पंचवटी आदि। वहीं पर जयशंकर प्रसाद की रचनाएँ कामायनी, उर्वशी, आँसू, झरना, लहर आदि। सुमित्रानंदन पंत की रचनाएँ हैं चिदम्बरा, पल्लव, उत्तरा, लोकायतन, युगवाणी, ग्राम्या, नागार्जुन की रचनाएँ हैं अकाल और उसके बाद युगधारा, भस्मांकुर आदि। अगला प्रश्न है कि द्विवेदी युगीन रचना जय भारत की रचनाकार कौन है? जय भारत की रचनाकार। तो जय भारत की रचनाकार यहाँ पर होंगे मैथिली शरण गुप्त, ऑप्शन ए। द्विवेदी युगीन जय भारत की रचनाकार मैथिली शरण गुप्त हैं। इनकी अन्य रचनाएँ पंचवटी, साकेत, जयद्रथ, यशोधरा, भारत भारती आदि। कबीर ने समाज सुधारक के अंतर्गत किसका उपदेश नहीं दिया? समाज सुधारक के अंतर्गत किसका उपदेश नहीं दिया? और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी, स्त्री पुरुष की समानता की। कबीर ने समाज सुधार के अंतर्गत स्त्री पुरुष की समानता का उपदेश नहीं दिया। कबीर की रचनाओं में मूर्ति पूजा का विरोध, जाति प्रथा का खंडन, हिंदू मुस्लिम पाखंड का खंडन आदि मिलता है। अगला प्रश्न है, जायसी द्वारा रचित पद्मावत निम्न में से क्या है? पद्मावत। और ऑप्शन यहाँ पर आपका सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी, समासोक्ति। जायसी द्वारा रचित पद्मावत जो है समासोक्ति आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा अनुसार पद्मावत का प्रेम लौकिक तथा कथा समासोक्ति है। हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है? हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है? और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा श्लिष्ट योगात्मक, ऑप्शन सी। आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास अपभ्रंशों से हुआ। दसवीं शताब्दी तक आते आते आधुनिक आर्य भाषाओं ने अपने अपने को जो है अपभ्रंशों से अलग कर लिया। हिंदी इन आधुनिक आर्य भाषाओं में एक प्रमुख भाषा है। वह सौरसैनी, अर्धमागधी अपभ्रंशों से निकली सभी बोलियों में प्रमुख होते हुए बीसवीं शताब्दी तक पहुँचते पहुँचते प्रमुख साहित्यिक भाषा बन गई। भाषाओं की आकृतिमूलक वर्गीकरण के अनुसार कहा जा सकता है कि आज की हिंदी बहिर्मुखी श्लिष्ट योगात्मक भाषा है। प्रेमचंद की अधूरे उपन्यास का नाम, प्रेमचंद की अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? और यहाँ पर सही जवाब बन जाएगा मंगलसूत्र, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि गोदान की रचयिता कौन है? ऑप्शन यहाँ सी होगा मुंशी प्रेमचंद। गोदान की रचयिता मुंशी प्रेमचंद हैं। इनके प्रमुख उपन्यास गबन, सेवा सदन, निर्मला, कर्मभूमि, कायाकल्प आदि। इनकी प्रसिद्ध कहानियां हैं ईदगाह, कफन, बड़े घर की बेटी, पूष की रात आदि। भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया? भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया है? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन डी, राजा राममोहन राय। देश में राष्ट्रभाषा के प्रति जागृति सर्वप्रथम बंगाल और महाराष्ट्र में हुई। सबसे पहले ईश्वर चंद ईश्वर चंद्र विद्यासागर और राजा राममोहन राय ने हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में अपनाने की बात कही थी। फिर केशव चंद्र सेन अपने समाचार पत्र में लिखा, हिंदी ही अखिल भारत की जातीय भाषा या राष्ट्रभाषा बनने की योग्य है। अतः स्पष्ट है कि विकल्प डी उत्तर सही होगा, क्योंकि ऑप्शन में राजा राम मोहन राय ही है। अगला प्रश्न है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक बांग्ला भाषा से अनुदित है? ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब है विद्या सुंदर। कौन सा नाटक? विद्या सुंदर। मुगल बादशाह शाहजहां ने किस कवि को महाकविराय की पदवी दी थी? महाकविराय की पदवी। सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन बी सुंदर। सुंदर ग्वालियर के ब्राह्मण थे और शाहजहां के दरबार में कविता सुनाया करते थे। इन्हें शाहजहां ने पहले कविराय की और फिर महाकविराय की पदवी दी थी। इन्होंने सुंदर श्रृंगार नामक नायक का की भेद का एक ग्रंथ लिखा। निम्नलिखित में से कौन ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि हैं? ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि कौन है? और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी कबीरदास। ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि के जो भक्त कवि निर्गुणवादी थे, वे गुरु का बहुत सम्मान करते थे और जाति पाति के भेदभाव को नहीं मानते थे। इस शाखा के प्रमुख कवि हैं कबीरदास, नानक, रैदास, दादू दयाल, सुंदरदास, मलूकदास। जयचंद्र प्रकाश नामक महाकाव्य के लेखक कौन है? जयचंद्र प्रकाश नामक महाकाव्य के लेखक भट्ट केदार हैं, ऑप्शन बी।
उर्वशी किसका काव्य ग्रंथ है? किसका काव्य है यहाँ पर काव्य? तो उर्वशी किसका काव्य होगा? और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन सी। उर्वशी काव्य रामधारी सिंह दिनकर का कविता संग्रह है। इनकी अन्य कविता संग्रह रश्मिरथी, हुंकार, कुरुक्षेत्र, परशुराम की प्रतिज्ञा और रेणुका आदि। मैथिली शरण गुप्त का संबंध आधुनिक काल की किसी युग से है? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन डी, द्विवेदी युग। मैथिली शरण गुप्त का संबंध द्विवेदी युग से है। इस युग से संबंधित अन्य कवि हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, श्रीधर पाठक, राम नरेश त्रिपाठी आदि। अगला है जयद्रथ वध, किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की, ऑप्शन सी। जयद्रथ वध मैथिली शरण गुप्त की रचना है। अन्य रचनाएं हैं पंचवटी साकेत, यशोधरा द्वापर, झंकार, जय भारत आदि। निम्नलिखित में से कौन सी रचना नागार्जुन की नहीं है? नागार्जुन की रचना नहीं है दादा कामरेड, ऑप्शन डी, क्योंकि दादा कामरेड है यशपाल की। नागार्जुन की अन्य रचनाएं हैं रतिनाथ की चाची बाबा, बटेश्वर नाथ, इमरतिया आदि। ठिठुरता हुआ गणतंत्र, इस व्यंग संग्रह के व्यंग्यकार कौन है? ऑप्शन यहाँ बी होगा हरिशंकर परसाई। ठिठुरता हुआ गणतंत्र इस व्यंग इस व्यंग संग्रह के व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई हैं। इनके अन्य व्यंग संग्रह हैं वैष्णव की फिसलन, विकलांग श्रद्धा का दौर आदि। अगला प्रश्न, निम्नलिखित रचनाओं को उनकी साहित्य की विधा के साथ सम्मिलित करके सही उत्तर का आपको चयन करना है। पहला दिया है निर्मला, तो निर्मला है उपन्यास। चिता के फूल दिया है तो निबंध हो जाएगा। वरदान जो है एक कहानी होगी और भारत दुर्दशा एक नाटक है। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, किस बोली में ने परसर्ग लगाया जाता है? यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी, खड़ी बोली है। पश्चिम की बोलियों में अर्थात जो खड़ी बोली है, कर्ता कारक के लिए ने परसर्ग स्पष्टता दिखाई पड़ता है। बाकी की पश्चिमी बोलियों में ने परसर्ग अन्य रूपों में पाया जाता है। ने परसर्ग पूर्व में अवधी और भोजपुरी में एकदम अनुपस्थित है। अगला प्रश्न है कि साहित्य जनता की चित्तवृत्तियों का संचित प्रतिबिंब है, यह उक्ति किसकी है? यह उक्ति है रामचंद्र शुक्ल की। ऑप्शन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने साहित्य के इतिहास के दृष्टिकोण को इस रूप में रखा है, जबकि प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है।
तब यह निश्चित है कि जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के रूप स्वरूप में भी परिवर्तन होता चलता है। अगला प्रश्न नंबर सेवेंटी सेवन, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सम्मिलित करना है। पहला यहाँ पर दिया है, भगति है ज्ञानी नहीं कछु भेदा, उभय हरिय भव संभव खेदा। तो भगत ज्ञान नहीं कछु भेदा तो गोस्वामी तुलसीदास की। हम राज्य के लिए मरते हैं, मैथिली शरणगुप्त, ये उपमान मैले हो गए हैं। तो पूरी आप पढ़ोगे लाइन, जैसे बर्तन अधिक घिसने से गुलम्मा छूट जाता है तो अज्ञेय की होगी। और बतरस लालच लाल की मुरलीधरी लुगाय बिहारी की हो जाएगी। तो यहाँ पर एग्जैक्ट जो आंसर होगा आपका option D is the correct answer. अगला प्रश्न है, रामचरितमानस की रचयिता कौन है? रामचरितमानस की रचयिता, सही जवाब बन जाएगा रामचरितमानस की रचयिता हैं गोस्वामी तुलसीदास जी। रामचरितमानस की रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। इनकी अन्य रचनाएं हैं विनय पत्रिका, वरवय रामायण, रामलला नहुछू आदि। मर्यादा किस युग की प्रसिद्ध पत्रिका है? मर्यादा। सही जवाब बन जाएगा द्विवेदी युग, ऑप्शन डी। मर्यादा पत्रिका का पहला अंक नवंबर 1910 में मदन मोहन मालवीय के पुत्र कृष्णकांत मालवीय की संपादकत्व में प्रयाग राज इलाहाबाद की अभ्युदय कार्यालय से प्रकाशित हुआ। इसके प्रथम अंक का प्रथम जो लेख है वह मर्यादा शीर्षक से पुरुषोत्तम दास टंडन ने लिखा। द्विवेदी युग का काल लगभग वर्ष 1900 से 1920 के मध्य माना जाता है, अतः इस पत्रिका का प्रकाशन द्विवेदी युग मानना उचित है। सुमित्रा नंदन पंत को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो इनकी कृति रही चिदम्बरा। तो चिदम्बरा में जो है, चिदम्बरा कृति पर इनको मिला है ज्ञानपीठ पुरस्कार। सुमित्रानंदन पंत को अपनी कृति चिदम्बरा के लिए वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था। हिंदी भाषा के लिए यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले पंत जी पहले व्यक्ति थे। निम्नलिखित में से छायावादी रचनाकार कौन है? छायावादी रचनाकार, ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब है, सुमित्रा नंदन पंत। इस काल के अन्य रचनाकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद आदि। निर्मला उपन्यास के लेखक कौन है?
ऑप्शन यहाँ बी होगा मुंशी प्रेमचंद। निर्मला उपन्यास के लेखक मुंशी प्रेमचंद हैं। इनके अन्य प्रमुख उपन्यास हैं गोदान, गबन, रंगभूमि, कर्मभूमि आदि। वहीं पर जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखित उपन्यास कंकाल, यशपाल द्वारा जो लिखित है वो दिव्या है और भीष्म साहनी द्वारा लिखित तमस है। अगला प्रश्न है, हुंकार काव्य संग्रह के रचयिता कौन है? हुंकार, हुंकार की जो रचयिता है वो है रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन डी। हुंकार काव्य संग्रह के रचयिता रामधारी सिंह दिनकर हैं। इनकी अन्य प्रमुख रचनाएं हैं रेणुका, रसवंती, कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी आदि। वहीं पर मैथिली शरण गुप्त की रचनाएं साकेत, यशोधरा, माखनलाल चतुर्वेदी की रचनाएं हिमकिरीटनी, हिमतरंगिनी और नागार्जुन की रचनाएं जो हैं युगधारा, भस्मांकुर आदि। अगला प्रश्न है, हंस पत्रिका के संपादक कौन थे? हंस पत्रिका की संस्थापक, माफ कीजिए, तो हंस पत्रिका के संस्थापक जो संपादक रहे कौन रहे हैं? और यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा दोस्त प्रेमचंद, ऑप्शन सी। ठीक है, तो कौन रहे हैं? प्रेमचंद, ऑप्शन ए होगा सही जवाब। हंस पत्रिका के संस्थापक संपादक प्रेमचंद थे। अगला प्रश्न होगा, दिए गए विकल्पों में से निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कौन है? ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब होगा, कबीर। भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णिम काल कहा जाता है। रहीम, तुलसी, सूर, जायसी, मीरा, रसखान आदि इस युग के दिन हैं, जिन्होंने धार्मिक भावनाओं से ओतप्रोत ओतप्रोत कविताओं, छंदों आदि के माध्यम से वैचारिक क्रांति को जन्म दिया। भक्तिकाल को दो भागों में बांटा गया है, एक है निर्गुण शाखा और दूसरा है सगुण शाखा। निर्गुण मार्गी शाखा के प्रमुख कवि कबीर, रैदास आदि थे। अगला है पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? तो पृथ्वीराज रासो चंद बरदाई के द्वारा लिखी और ये है आदिकाल की। पृथ्वीराज रासो आदिकाल की रचना, इसकी रचयिता चंद्र इसकी रचयिता चंद बरदाई हैं और यह हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। यह मूलतः युद्ध प्रधान काव्य है, युद्ध प्रधान। कामायनी महाकाव्य की रचयिता कौन है? ऑप्शन यहाँ सी होगा जयशंकर प्रसाद। कामायनी महाकाव्य के रचयिता जयशंकर प्रसाद हैं। प्रेम पथिक चित्राधार, झरना आंसू तथा लहर इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, जन्मेजय का नागयज्ञ इनके प्रमुख नाटक हैं।
अगला प्रश्न यहाँ पर बेमेल को छाटना है कि तीनों चारों में कौन अलग है। तो देखो, सेवा सदन, निर्मला और गोदान, ये हो जाएगा आपका पूरा किसका? मुंशी प्रेमचंद का उपन्यास होगा लिखित इनके द्वारा। चंद्रकांता किसका है? तो ये अलग होगा, यही आंसर आपका सही जवाब होगा, क्योंकि चंद्रकांता अपने आप में किसके द्वारा लिखित उपन्यास है? देवकी नंदन खत्री के द्वारा। अगला प्रश्न है कि कामायनी के रचनाकार कौन है? कामायनी की रचनाकार, तो अभी प्रश्न रहा है जयशंकर प्रसाद ऑप्शन। कामायनी के रचनाकार जयशंकर प्रसाद, इनकी अन्य रचनाएं हैं आंसू, लहर, झरना, कानन कुसुम आदि। भोर का तारा एकांकी के लेखक कौन है? भोर का तारा, सही जवाब बन जाएगा जगदीश चंद्र माथुर। कौन है? जगदीश चंद्र माथुर। भोर का तारा एकांकी के लेखक जगदीश चंद्र माथुर हैं। इनकी अन्य रचनाएं हैं कोणार्क, ओ मेरी सपने, शारदिया, दस तस्वीरें, पहला राजा आदि। रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना माटी की मूर्तें किस साहित्यिक विधा से संबंधित हैं? और ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब होगा रेखा चित्र है। रामवृक्ष बेना बेनीपुरी की रचना माटी की मूर्ति रेखाचित्र साहित्यिक विधा से संबंधित है। रेखाचित्र से संबंधित अन्य रचनाएं हैं महादेवी वर्मा की अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं आदि। अगला प्रश्न है, आधे अधूरे किस विधा की रचना है? तो आधे अधूरे एक नाटक है। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब होगा, जो कि मोहन राकेश द्वारा लिखित है। आधे अधूरे मोहन राकेश द्वारा लिखित नाटक है। इनकी अन्य नाटक होंगे अंडे की छिलकी, आषाढ़ का एक दिन, लहरों का राजहंस आदि। अगला प्रश्न है, हिम तरंगिनी किसका काव्य संग्रह है? हिम तरंगिनी, ऑप्शन यहाँ सी होगा माखनलाल चतुर्वेदी। हिम तरंगिनी काव्य संग्रह माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा रचित है। इनकी अन्य रचनाएं हैं हिम किरीटिनी, युगचरण, समर्पण आदि। आधुनिक ढंग से पहला एकांकी किसे माना जाता है? आधुनिक ढंग से पहला एकांकी, सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन ए, बादल की मृत्यु। कुछ आलोचक डॉक्टर रामकुमार वर्मा की एकांकी रचना बादल की मृत्यु को हिंदी की प्रथम एकांकी मानते हैं। अगला है केशवदास द्वारा रचित आध्यात्मिक ग्रंथ का नाम क्या था? सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन बी, विज्ञान गीता। विज्ञान गीता केशव द्वारा केशवदास द्वारा रचित आध्यात्मिक ग्रंथ है। रामचंद्रिका, कविप्रिया, रसिकप्रिया आदि केशवदास की अन्य रचनाएं हैं। ज्ञानदीप किसकी रचना है? ज्ञानदीप, ज्ञानदीप है शेख नबी की, ऑप्शन सी। ज्ञानदीप के रचनाकार शेख नबी हैं। रहीम की रचनाएं रहीम दोहाली, रहीम दोहावली, मदनाष्टक, रास पंचाध्यायी आदि हैं। भूषण की रचनाएं शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक आदि हैं। अगला प्रश्न है कि रामचंद्रिका की रचना किसने की है? रामचंद्रिका की रचना रामचंद्रिका की जो रचना है वह केशव ने की, ऑप्शन डी। कवि केशव की रचनाएं हैं कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रामचंद्रिका, छंदमाला, रतन बावनी आदि। जयशंकर प्रसाद जी की पहली जो कहानी थी कौन सी थी? जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी, ऑप्शन यहाँ पर सी होगा, ग्राम। जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी ग्राम है, जो इंदु पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। गुंडा, सालवती आदि इनकी कहानियाँ और छाया, प्रतिध्वनि, आंधी, आकाशदीप तथा इंद्रजाल इनकी कहानी संग्रह हैं। अगला प्रश्न है, सीता वनवास से संबंधित एक काव्य रचना कौन सी थी? सीता वनवास से संबंधित सही जवाब बन जाएगा प्रवाद पर्व, ऑप्शन डी। प्रवाद पर्व सीता वनवास से संबंधी एक काव्य रचना है। इसके रचनाकार नरेश मेहता हैं। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? और यह आपके सिलेबस में भी है, ठीक है, सामान्य जागरूकता में, और UPSSSSC PET में ये पूछा गया था। UPSSSC PET जो भी इस क्लास को पिछली बार भी करके गए थे वैसे भी कर लिए होंगे। ग्राम विकास अधिकारी 2016 में पूछा हुआ प्रश्न UPSSSC PET में पूछ लिया गया। 14 सितंबर सेम क्वेश्चन था, सेम ऑप्शन भी रहे। भारत में प्रतिवर्ष 14 सितंबर हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 14 सितंबर, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में किशोरीलाल गोस्वामी रचित कहानी कौन सी है? सही जवाब है ऑप्शन सी इंदुमती। किशोरीलाल गोस्वामी द्वारा रचित कहानी इंदुमती है। प्लेग की चुड़ैल कहानी के रचनाकार मास्टर भगवान दास, ग्यारह वर्ष का समय के रचनाकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल और पंडित और पंडितानी के रचनाकार गिरिजादत्त वाजपेयी हैं। अगला प्रश्न है और यह अंतिम प्रश्न है कि वर्ष 2016 का साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचनाकार को दिया गया? तो बेसिकली इस तरह के प्रश्न आपसे करंट अफेयर से पूछे जाएंगे, तो आपको थोड़ा अपडेट रहना है, जो कि करंट अफेयर्स आपको स्पीडी कवर करना है घटना चक्र को। 2016 का ज्ञान हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार नासिरा शर्मा को उनके उपन्यास पारिजात के लिए प्रदान किया गया। 17 का जो है रमेश कुंतल मेघ को उनकी रचना विश्व मिथक सरित सागर, और 2020 का जो है वो किसको मिला है? टोकरी में दिगंत थेरी गाथा। और 2000 अनामिका को दिया गया। 2014 में जो दिया गया है अनामिका को। 2021 में जो दिया गया है वो हिंदी भाषा के लिए हिंदी साहित्य की अकादमी दया प्रकाश सिन्हा को उनकी रचना सम्राट अशोक नाटक के लिए प्रदान किया गया। तो बेसिकली ये करंट से अपडेट होंगे इसके लिए। तो इसी के साथ आपका पूरा का पूरा जो 98 प्रश्न रहा दोस्तों वह कंप्लीट हो जाता है। इसको आप लोग अच्छे से कवर कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्त। साथ ही बिल ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। Thanks for watching.